हेलो दोस्तों, नमस्कार, राधे राधे। आप सभी का बहुत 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 स्वागत करती हूँ Sunita SS official channel पर। तो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आप सभी को ना मेरे सारे परिवार की तरफ से ढेर सारी होली की शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं यहाँ पर ना होली की जो है ना तैयारी हो ही रही है फ्रेंड्स मेरे घर पे, क्योंकि आप लोगों को अगले ब्लॉग में मैंने दिखाई थी कि घर की पुताई हम लोग सारे घर की किए थे फ्रेंड्स। तो उसी दिन का किया हुआ बाकी ही रह गया ब्लॉग हमारे पास, तो वही ब्लॉग आप लोगों को आज देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। तो होली की ब्लॉग जो है हम लोग कैसे मनाते हैं, क्या बनाते हैं होली के दिन, वो बाद में आप लोगों को मिलेगी। तो ये ब्लॉग आप लोगों को आगे मिल रही है फ्रेंड्स। तो देखिए हम लोग ना इस साइड का पुताई कर रहे हैं फ्रेंड्स। और अगले ब्लॉग में ना बहुत से फ्रेंड्स बोल रहे थे कि थोड़ा अच्छा दिखाओ, थोड़ा नज़दीक से दिखाओ, मतलब अंधकार है, लाइट जला लो। ऐसे तो नहीं था लाइट, इसलिए हम लोग नहीं जलाए हुए थे, क्योंकि लाइट का कोई भरोसा ही नहीं रहता किस टाइम पे कट जाता है, किस टाइम पे रहता है फ्रेंड्स। तो इसीलिए ना कभी-कभी लाइट भी नहीं रहता है, तो वैसे ही हम लोग पुताई कर रहे थे मम्मी के साथ पे। और एक ही दिन में ना हम लोग सारा घर को लिपाई किए थे फ्रेंड्स, पूरे दिन लग गए थे हमें पुताई करते करते। तो मैंने ना कहीं कहीं पस का थोड़ा थोड़ा ब्लॉग जो है उठा करके रखी हुई थी आप लोगों तक शेयर करने के लिए, जो कि थोड़ा सा अच्छा दिखाई देता हो जहाँ का, बस वहीं का आप लोगों के लिए रखी थी। बाकी अंधकार जिधर ज़्यादा अंधकार था उधर का मैं बिल्कुल भी आप लोगों तक शेयर नहीं की हूँ फ्रेंड्स। तो बने रहिएगा आज के ब्लॉग में भी वीडियो के एंड तक, और दिखाती हूँ कि हम लोग किस तरीके से पुताई कर रहे हैं और कैसा लगता है, आप लोग ज़रूर बताइएगा। और जैसे फ्रेंड्स अगले ब्लॉग में आप लोगों ने प्यार और सपोर्ट हमें किया है, दिया है, बिल्कुल उसी तरीके से इसमें भी दीजिएगा। तो यहाँ पर ना फ्रेंड्स लाइट आ चुके थे, तो मैं यहाँ पर जोड़ रही थी। इधर ना एक एक्स्ट्रा बल्ब मैं रखे रहती हूँ, जहाँ कहीं भी पुताई छपाई करती हूँ ना ये बल्ब को मैं ले जाती हूँ। तार बहुत लंबे हैं तो इसको मैं एक्स्ट्रा बनवाई हूँ मेरे लिए, तो उसी को मैं उधर से इधर करते रहती हूँ। तो अभी आया लाइट, तो उसके बाद में ना लाइट जला लिए हैं, तो थोड़ा इधर का लुक जो है अलग दिख रहा है और अच्छा भी लग रहा है देखने से भी, थोड़ा सा उजाला उजाला है। तो देखिए हम लोग ना उधर से पुताई करते करते दरवाजे से लेकर के इधर आ गए। और जो मेरा ब्लॉग हमेशा देखता है उनको पता है कि यहाँ जो है हमारा मुर्गियाँ बैठती हैं, तो वही वाला घर है जिधर हम लोगों का मुर्गियाँ रहती है उधर का।
तो इधर का देखिए पुताई कर रहे हैं हम लोग सफ़ेद मिट्टी से। और फ्रेंड्स पहले वाले ब्लॉग में ना एक प्यारी सी फ्रेंड्स की कमेंट्स आया था जिनका नाम है वैशाली। तो उन्होंने ना क्या कमेंट्स किए थे फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा कमेंट्स किए थे और मेरा दिल को इतना छू गया ना कि मुझे आप लोगों तक सुनाने की बहुत इच्छा होने लगी। तो मैं उनकी कमेंट्स पढ़ करके बताती हूँ कि उन्होंने क्या कमेंट्स किया था। जब मम्मी ने छबाई किए थे फ्रेंड्स तो मैंने बोली थी कि मम्मी का छबाई करते हुए मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, बोली थी आप लोगों तक जब शेयर की थी तब, क्योंकि मम्मी ना बिना पानी छुए छबाई कर लेती हैं और मैं तो बार बार पानी छूती हूँ। एक एक बार छबाई करती हूँ ना उसमें दस बार पानी छूती हूँ, तब जा कर के मेरा ना कहीं छबाई कंप्लीट होती है। और मम्मी एक बार भी पानी नहीं छूती, फिर भी उनका हाथ में जो है ना मिट्टी नहीं चपकता और बहुत अच्छे से करती हैं। तो वही बोली थी। तो वैशाली जी ने कमेंट्स किया है कि मम्मी की छबाई के बारे में, उनकी छबाई इसलिए अच्छी है क्योंकि वो माँ है जो ज़िंदगी भर एक एक काम बहुत मेहनत और दिल से करती हैं, जो उनके कामों में झलकता है। परमात्मा उन्हें स्वस्थ रखें। बहुत बहुत अच्छा कमेंट्स किया है फ्रेंड्स, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो वैशाली जी आपको दिल से शुक्रिया, इस तरीके से बोलने से मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिले ये पढ़ करके। और मैंने ना मेरी मम्मी को भी सुना दिया है फ्रेंड्स आपकी जो है कमेंट्स, और हमारी मम्मी ना बहुत खुश हुई पढ़ करके कि ऐसे भी कोई बोलता है ऐसे करके, उनको नहीं पता है। तो यहाँ पर ना आप लोग देखिए लिपाई करते करते मम्मी ना गिर जा रही थी फ्रेंड्स, वहाँ पे जहाँ पे हम लोगों का मुर्गियाँ रहती है तो उसी के घर पे चढ़ी हुई थी, तो गिर जा रही थी लिपाई करते करते, लेकिन संभल गई, नहीं गिरी। तो मतलब सीढ़िया से ऊपर चढ़ के लिपाई कर रही है और मैं नीचे कर रही हूँ। और ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि वैशाली जी का ही कमेंट्स हमें अच्छा लगा, सभी का कमेंट्स हमें अच्छा लगता है, लेकिन ना पता नहीं क्यों मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आया। और मम्मी को भी मैंने सुनाई और आप सभी को भी सुना दी, मुझे बहुत ही अच्छा लगा इनका कमेंट्स, क्योंकि माँ से रिलेटेड है तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि बचपन से हमारी माँ ही माँ और पापा दोनों हैं, क्योंकि पापा का प्यार तो हमने कभी पाया ही नहीं है कि पापा का प्यार कैसा होता है, सिर्फ माँ का ही जानते हैं फ्रेंड्स, और माँ को ही सिर्फ जानती हूँ और आज तक भी उन्हीं का प्यार मुझे मिल रहा है। ससुराल में आने के बाद भी मुझे ना सास का प्यार मिला ना ससुर का प्यार मिला, लेकिन मम्मी का प्यार ना मुझे ससुराल में आने के बाद भी भरपूर मिल रहा है फ्रेंड्स। इसीलिए ना माँ का शब्द भी सुनते ही मेरे दिल में ना कुछ अलग सी हलचलें मचने लगती है और बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं आप लोगों तक भी शेयर कर दी। वैसे तो सभी फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा प्यारा कमेंट्स करते हैं, जितने भी आते हैं हमारे वीडियोस को देखते हैं, सारे फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं और नहीं आता उसको बताते भी हैं, तो मुझे अच्छा लगता है कि मैं ऐसे करूं वैसे करूं, आप सभी का कमेंट्स पढ़ करके।
तो फ्रेंड्स देखिए हम लोग ना पुताई करके पूरा कंप्लीट कर ले रहे हैं और इधर ना जो बड़ा वाला दीवार दिख रहा है उसको हम लोग सबसे फर्स्ट में पुताई किए हैं, यहीं से स्टार्ट हुआ था और यहीं से लास्ट हो रही है। तो आज हमारी ना घर की सारी पुताई ना कंप्लीट हो हो चुकी है, समझ लीजिए अब कंप्लीट होने ही वाला है, बस इतना ही बाकी रह गया है। देख सकते हैं बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। और हमारी मम्मी ना ऊपर चढ़ चढ़ के पुताई कर रही थी, इसलिए बहुत ज़्यादा गंदा हो गई है, बहुत ज़्यादा। और हमारी मम्मी की ना पहले से तबीयत थोड़ी सी ठीक है, लेकिन भी खांसी अब भी है, बहुत बहुत ज़्यादा खांसती थी फ्रेंड्स। लेकिन यहाँ आने के बाद जब इलाज करा रहे हैं तो थोड़ी सी ठीक हुई है पहले से। तो यहाँ पर ना हमारी छोटी बार बार आ जाती थी फ्रेंड्स, बार बार, क्योंकि वो ना लिपाई करने के लिए होती है, लेकिन आज उसकी नानी है ना तो मतलब बोल नहीं पा रही है हमें कि हमें भी लिपानी नहीं होती ना, तो वो भी मतलब लिपाई करने के लिए लगी होती मेरे पीछे पीछे। तो देखिए मम्मी इस साइड का पूरा कंप्लीट कर ली है, अब बच गया है मुर्गी का घर, तो उसको भी पुताई कर देंगे, क्योंकि साफ़ सफाई तो ज़रूरी है सब तरफ का। जब कर रहे हैं तो उसको भी काहे के लिए छोड़ेंगे, सारी चीज़ को सफाई कर दे रहे हैं। कच्चा का घर हो या पक्का का घर हो, सारी चीज़ को अगर साफ़ सफाई रखें ना तो कच्चा घर भी पक्का घर का जैसे लगता है। और अच्छे से लिपाई पुताई कर देना तो कच्चा घर तो और भी बेहतर लगता है पक्की घर से, क्योंकि पक्की घर में ना एक बार पुताई होता है साल में या फिर दो बार, उसके बाद नहीं होता है। लेकिन कच्चा घर में ना साल में कम से कम पाँच बार, चार बार, तीन बार पक्का ही होता है लिपाई पुताई, तो और भी अच्छा लगता है और साफ भी बहुत ही अच्छा लगता है। जब बार बार सफाई हो तो और भी अच्छा लगता है। तो देखिए सारा कंप्लीट हो ही चुका है हमारा पुताई। और मम्मी हमारी मुर्गी घर को भी करना शुरू कर दी है बाहर का, और मैं कर रही हूँ अंदर साइड का। तो हम लोग दोनों मिल कर के कर रहे हैं, क्योंकि इस टाइम पे ना ज़्यादा टाइम नहीं बचे थे, दोपहर का टाइम हो चुका था, शाम टाइम का, तो हम लोग को नहाना धोआना था, इसीलिए जल्दी जल्दी से करने लगे थे हम लोग माँ बेटी मिल करके। नहीं तो मैं तो होली भी इतनी अच्छे से नहीं मना पाती, मम्मी नहीं आई होती तो, क्योंकि मैं लिपाई ही नहीं करती पूरा घर, सीढ़ियाँ चढ़ने में डर लगता था, दर्द होता है इसलिए। तो देखिए फाइनली ख़त्म करने के बाद ना फ्रेंड्स, उसके बाद में किचन पे आ गई थी यहाँ पर। देखिए सब्जी खाना पका रही हूँ फ्रेंड्स। और आज ना फ्रेंड्स मैं खाने पर क्या बनाई हूँ पता है, उसना चावल। आप लोग कौन कौन जानते हो उसना चावल, बताइएगा ज़रूर। और आज मैं उसना चावल ही बना रही हूँ, और मम्मी लोगों के लिए अलग सब्जी और हमारे लिए अलग सब्जी, क्योंकि मैं टमाटर नहीं खाती हूँ, डॉक्टर ने मना किया है, पक जाएगा बोल करके। तो मेरे लिए अलग बना रही हूँ और उनके लिए अलग। तो उनके लिए बना चुकी हूँ मैं सब्जी, मेरे लिए बना रही हूँ। तो मेरे लिए ना मैं प्याज पत्ता बना रही हूँ, जो कि उसको सूखा बना रही हूँ बिना टमाटर के।
और मम्मी लोगों के लिए बना दी हूँ मैं सज्जन, जिसको मुनगे का फल होता है वो, और आलू और क्या बोलते हैं घर में बनाया हुआ बड़ी। तो तीनों चीज़ में मिला करके पका दी हूँ यहाँ पर। और मेरा सब्ज़ी जो है ना वो पक चुका था, तो उसी को मैं यहाँ पर फ्राई करने में लगी हुई हूँ। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि उसना चावल कैसा होता है। अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो दिखाऊंगी अभी इसको छौंकने के बाद कि कैसा होता है। काला भात बनाई हूँ आज मैं, काला चावल खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और जिसको शुगर है ना खास करके उनके लिए और भी फ़ायदा और लाभदायक है। शुगर वालों के लिए जो है ना क्या बोलते हैं, ये उसना चावल ना चर्बी नहीं बढ़ाता है, कम होता है, बल्कि उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है उसना चावल। तो देखिए फ्रेंड्स, उसना चावल इस तरीके से होते हैं, ये देखिए। और इसमें बना दी हूँ मम्मी लोगों के लिए सब्जी जिसमें टमाटर मिलाया हुआ है। और इसमें बनाई हूँ मेरे लिए, ये देख सकते हैं बिना टमाटर के, बस मिर्चा का तड़का लगाई हूँ इसमें। उसके बाद में ना फ्रेंड्स खाना पीना खा करके घर का सारा काम हो चुका था। उसके बाद में यहाँ पर आ गई थी मैं, जो कि मिट्टी फुलाने के लिए काला मिट्टी। तो इसको ना अभी मैं काला मिट्टी को ना दरवाजे पर पुताई करने वाली हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोगों को मैं कल की ब्लॉग में दिखाई थी, जो कि अंदर वाले घर दरवाजे के पास दीवार की पुताई कर रहे थे, तो जो दरवाजे पे दूसरे कलर से पुताई किया हुआ है तो बिल्कुल उसी को पुताई करूँगी। तो इसको ना मैं रहने दी थी पाँच मिनट तक। उसके बाद में देखिए बहुत अच्छे से फूल चुका है काला मिट्टी, देखिए बहुत ज़्यादा ना काला दिखाई दे रहे हैं। तो थोड़ा सा ही मैं भिगोई हूँ क्योंकि दरवाजे के किनारे किनारे बस थोड़ा सा पुताई करना है। उसको डिस्पेंटर से मैं पुताई की थी फ्रेंड्स, लेकिन ना डिस्पेंटर नहीं लाए हुए हैं हम लोग, और जो लाए थे उसको तो बाहर में मैं पुताई कर दी हूँ, जो आप लोगों को अगले ब्लॉग में दिखाई थी। तो इस यहाँ पर ना मैं आज इसी की पुताई करने वाली हूँ, काला मिट्टी की। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स इसी दरवाजे पे, तो इसमें ना मैं येलो कलर की पुताई की थी और बाहर में भी येलो कलर ही था पिलर पे, तो येलो कलर हम लोग लाए ही नहीं थे। और अभी ये ना पैसे थोड़ी कम पड़ गए थे, इसलिए इस बार हम लोग डिस्पेंटर नहीं लेकर के आए। और जो था पहले रखी थी मैं क्या बोलते हैं ड्रेसिंग बनाने के लिए, तो वही वाला से मैं पुताई कर दी बाहर वाला को, और अंदर के लिए नहीं बचा, बस एक ही पाकेट था वैसे कलर आसमानी कलर। तो इसको मैं सोची क्यों ना ब्लैक कलर से कर देती हूँ पुताई, तो उसी से कर दे रही हूँ मैं काला मिट्टी से। तो कैसे लगेगा आप लोग ज़रूर बताइएगा, पूरा पुताई करके दिखाती हूँ आप लोगों को। तो अभी ना मैं सारा जो जितना भी दिख रहा है ना येलो कलर, मैं सभी में कर दूँगी ब्लैक। तो करने के बाद दिखाती हूँ कैसा लगता है, और सूखेगा तब पता नहीं कितना काला दिखेगा, अभी तो थोड़ा काला ही दिख रहा है।
इसको नहीं भी करती फ्रेंड्स येलो कलर को, लेकिन ना क्या बोलते हैं, सफ़ेद मिट्टी से हम लोग पुताई किए ना तो पूरा मतलब उसमें चू गया है, तो अच्छा नहीं लग रहा है, पूरा भद्दा भद्दा दिखाई दे रहा है। तो इसीलिए ना मैं इसको पोत दे रही हूँ, नहीं तो येलो कलर ठीक था, कुछ भी नहीं हुआ था और मुझे अच्छा भी लग रहा था इसमें, लेकिन नहीं था येलो कलर और इस आसपास में मिलता भी नहीं है, दूर जाना पड़ता है लेने के लिए, तो उसी के लिए फिर नहीं जा रहे हैं, बस एक ही पॉकेट के लिए, तो इसी से काम चला रहे हैं। फिर से त्यौहार आएगा तो फिर से जब पुताई करूँगी तो दूसरे कलर से पुताई कर दूँगी। तो देखिए इस तरीके से मैं बना दे रही हूँ और अभी भी ना बहुत ज़्यादा चू रहा है, ब्लैक वाला भी देख सकते हैं, पूरा दरवाजे के आसपास पूरा बहुत अधिक हो चुका है कि चू ही जाता है, जैसे भी पुताई करो मतलब गिर ही जाता है पूरा पानी, बचा बचा कर करने पर भी गिर जाता है। उसके बाद में ना मैं यहाँ पर सफ़ेद मिट्टी से फिर से पोत दे रही थी, क्योंकि यहाँ पर ना मैं काला मिट्टी को पूरा छिड़का दी थी फ्रेंड्स, उधर से इधर, तो सफ़ेद मिट्टी में हो गया था तो अच्छा नहीं लग रहे थे, इसलिए उसको मैं थोड़ा सा और पोत दी। देख रहे हैं किनारे किनारे दोनों साइड पे मैं गिरा दी थी, तो दोनों साइड का मैं पोत दे रही हूँ। जब ये सूखेगा तो पहले का लिपाई किया हुआ में मिल जाएगा अच्छे से, मतलब दिखाई भी नहीं देगा कि मतलब यहाँ पर अलग से कुछ पुताई किए हैं ऐसे, लेकिन अभी कच्चा है तो पता चल रहा है, जब सूख जाएगा तो मिक्स हो जाएगा, एक ही जैसा दिखाई देने लगेगा। उसके बाद में ना यहाँ पर दरवाजे सब में पूरा जो है मतलब गिरा हुआ है, सफ़ेद मिट्टी भी काला मिट्टी भी दोनों। तो मैं ना इसको सारा को मतलब रगड़ रही हूँ और इसको ना अच्छे से धोऊंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें ना छींटे पड़ गए हैं सफ़ेद मिट्टी के और काला मिट्टी के, तो अच्छे नहीं लग रहे हैं। वैसे तो दरवाज़ा पे पेंट मारने के लिए भी कलर नहीं है घर पे और ला भी नहीं सकते हैं अभी, इसीलिए इसको ना मैं अच्छे से धो दे रही हूँ ताकि अच्छा लगेगा देखने में भी और देखने वालों को भी लगे कि साफ़ सुथरा है। ऐसे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है जब पूरा दाग धब्बा दिखाई देता है, तो इसीलिए इसको मैं ना अच्छे से पोंछ दे रही हूँ, एक बार पानी से करके उसके बाद एक बार सूखा कपड़ा से। तो देखिए दरवाजे का लुक कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है जब सूख गया है पूरा पुताई करके तब देख रहे हैं। तो इन अंदर वाले दरवाजे का पुताई था और ये ना बाहर वाला दरवाज़ा है जो कि हम लोगों का मेन गेट मेन दरवाज़ा है। तो इसमें भी बहुत से सफ़ेद सफ़ेद जो है सफ़ेद मिट्टी पड़ गए थे, तो उसको भी मैं यहाँ पर ना धोने लगी हूँ पानी से और पोंछ दे रही हूँ एक बार। तो ये भी मतलब थोड़ा सा अच्छा लगेगा क्योंकि बाहर में ही है, कोई भी आएगा तुरंत से देखेगा तो बोलेगा कि साफ सफाई भी नहीं किए हैं ऐसा, तो इसीलिए मैं इसको भी कर दे रही हूँ। और कर देने के बाद थोड़ा सा फ्रेंड्स अलग ही नज़र आता है और थोड़ा अच्छा भी लगता है कि साफ़ सफाई जैसे भी रहे घर दरवाज़ा ना, अगर साफ़ सफाई रखें तो वही अच्छा लगने लगता है, चाहे वो जैसा भी हो, झोपड़ी घर हो या फिर मिट्टी का घर हो या फिर पक्का का घर हो।
तो इसको भी मैं अच्छे से पोंछ दे रही हूँ। वैसे तो उतना ज़्यादा बाहर का गंदा नहीं है, बस सफ़ेद मिट्टी ही पड़ गए थे तो उसी को मैं कर दे रही हूँ। उतने ज़्यादा बाहर वाले दरवाजे पे नहीं थे जितना अंदर वाले दरवाजे पे थे। उसके बाद में ना फ्रेंड्स यहाँ पर करने के बाद और भी काम बाकी बाकी रह गए हैं। तो देखिए यहाँ पर ना मैं कुर्सी को धोने लगी थी, जो कि हम लोग लिपाई किए थे तो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। तो इसको भी धोना ज़रूरी था क्योंकि कोई भी आता है तो बैठने उठने के लिए, देने के लिए बनता है, तो इसीलिए इसको धो रही थी मैं। और लिपाई हमारा कंप्लीट हो चुका था, इसीलिए मैं सोची धो देती हूँ। और धूप बहुत ही अच्छे से निकला था तो धोने के बाद थोड़ा सा धूप पे रख दूँगी तो ये भी मतलब अच्छे से सूख जाएगा, तो इसलिए इसको मैं धोने लगी थी। तो आज की ब्लॉग आप सभी को कैसा लगा फ्रेंड्स आप लोग ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पे आप लोग जो भी भाई बहन माता पिता पहली बार आए हुए हैं तो उन सभी से रिक्वेस्ट है कि बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। और एक बार बोलती हूँ फ्रेंड्स आप सभी को हैप्पी होली। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं पूरा कुर्सी भी मेरा धुला चुका है और मैं भी अपने हाथ पैर धो ले रही हूँ फ्रेंड्स अभी, क्योंकि हम भी थोड़ा सा पुताई किए थे तो गंदा हो गए थे फ्रेंड्स। तो मिलूंगी फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।